जानते हैं कि बर्ण माला लिखना और आक्षर माला पढ़ना अभी आपको सिखना है हिंदी व्यकर्ण हिंदी व्यकर्ण में अभी हम स्वर्ण के प्रकार और अनुनासित वर्ण और विसल और वेंजन और उस्मवेंजन सयुकताक्षर यह कौन से कौन से है और किन-किन अक्षरों को हम क्या क्या कहते हैं उसके बारे में आज हम पढ़ाई करें चीख है अभी हम पहले लिख कर लेंगे स्वर्ण जितने भी स्वर्ण अक्षर है असे लेकर हम आहात है उसके जो अंदर विभाग किया बाद में देखें, ठीक है, अभी देखें, स्वार, ठीक है, अभी, अ, आ, इ, इ, उ, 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 रू, ठीक होने के पाद, ए, आ, इ, ओ, आ, अ, अ, आ, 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 यह हो गए, स्वार के अक्षर, तेरा, पुल मिलाकर, तेरा हो गए, तो इसके अंदर जहें, अभी स्वार, स्वार कॉंसे है, और इस स्वार कॉंसा है, और अनुनासी कॉंसा है, इसके बाद में पढ़ाइए, ठीक है, अभी यह जो हो गए, पूरे स्वार, इसमें से स्वार रहेंगे, आपे लिग कर देती हूं, स्वार, कितने हैं, एक, दो, ती, चार, पांट, छे, साथ, आत, नौ, दस, ग्यार हो, कितने है, दस, ग्यार हो, तो कुल मिला कर कितने हैं यहां पे, ग्यार हो, ठीक है, और वो कौन से कौन से है, यहां पे लिकर, और से लेकर, ओ, आ, ठीक है, इ, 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 उ, इ, इ, आ, ठीक है, इसके बाद है, ओ, आ, यह जो है, स्वार, ग्यार हा है, और इनको हम स्वार कहते हैं, ठीक है, अभी यह हो गया स्वार, इसके अंदर, इसके अंतर, स्वार, जो है, स्वार के दो प्रकार, इतने हैं, स्वार के दो प्रकार, वो कौन से कौन से है यहाँ पर भी मैं लूप कर दें स्वर के दो प्रकार पहला बाला है विस्वर या रिस्वर रिस्वर किसे कहा जाता है जो उच्छान करने के लिए कमय सम लेता हुआ अक्षर को हम रिस्वर कहते हैं यानि कि उच्छान करने के लिए कम समय लेने वाले अक्षर हुआ हुआ रिस्वर के लिए के लिए कम से कम समय लेने वाले अक्षर जो है जल्दी से हो गया लिए उसी तरीके से बाकी के जो कौन सा है उसका हम पता लगा है इसके लिए आ जो है यह अधिक समय लेता है तो आ इसमें नहीं आता इ जो है यह भी रिस्दस्वर है चीक है और इ बड़ी इ आती है नहीं यह भी इ नहीं आती है उसके बाद जो है उ उ भी कम समय में उच्छान होता है तो यहां पर रिस्दस्वर है उ चीक है और उ, उ भी नहीं आता क्योंकि उ भी उच्छारण करने के लिए अधिक समय लेता है और री, री जो है री को भी कमय सम लगता है तो यहाँ पर री हिस्दस्वर है ठीक है? अभी ए ए के लिए ज्यादा समय लगता है और ये आई के लिए भी ज़्यादा समय लगता है ओ के लिए भी ज़्यादा समय लगता है और आउ के लिए भी यानि कि ये जो है शब्द इसमें रिस्तस्वर में नहीं होते यहाँ पे रिस्तस्वर के अक्षर है चार अभी दूसरा आया, स्वर का दूसरा प्रकार है, दीर घस्वर, दीर घस्वर, दीर घस्वर योनिकी, उच्छारण करने के लिए अधिक समय लेता हुआ अक्षर को हम, या लेने वाले अक्षर को हम, दीर घस्वर कहते हैं, और एक बार दोज़ाती हूँ, दीर घस्वर योनिकी, उच्छारण करने के लिए अधिक समय लेते, लेने वाले अक्षरों को हम दीर घस्वर कहते हैं, पाद इए यहाँ पे दीदधस्वर हो गई यहाँ जो है यहाँ पे दीदधस्वर हो गई बड़ी ई जो है वो भी दिर्धस्वर है ठीक है अभी उ हो गया यह भी कम समय में तो यहाँ पर मैंने विस्धस्वर में लिख दिया है तो बड़ी उ जो है यहाँ पर अभी दिर्धस्वर में आती है इसके बाद री तो अलएड यहाँ पर लिख दिया है ए यह भी इसके लिए ज्यादा समय लगता है तो यह ए उसके बाद जो है आई के लिए ज्यादा समय लगता है उसके बाद है O, O, वो भी ज़्यादा समय देता है, और आउ, आउरत, इसको भी ज़्यादा समय देता है, ये कुल दीर दस्वर कितने है, एस्वर कितने है, एक, दो, तीन, चार, पांट, शें, जाथ, ये जो है, साथ है, ठीक है, ये जो है, साथ है, तो अभी आपको पता चल गया, रिस्दस्वर कुन सा है, और दीर दस्वर कुन सा है, अभी इस पूरे इसमें आपको, दीर दस्वर मैंने बता दिया, स्वर बता दिया, रिस्दस्वर भी बता दिया, इसमें अभी दो रहे गए, वो है कुन से है, वो है आम और अहा तो आम और अहा क्या है आम जो है अनुनासिक है आम को हम क्या कहते हैं अनुनासिक अनुनासिक कहने के अम मुँ अपना बंद होकर स्वर्ण बाहर यानि के नाच से बाहर निकलता है उसको हम अम अनुनासिक कहते हैं और अहां जो है वो मुँ से हम हवा निकलते हैं अहां तो यह है विसर्व टिक है तो आपको अभी पता चलेगे यह भी है एक अक्षर है और यह भी एक अक्षर तो फिर से एक बार आपको पूर तरीके से पहले से लेकर आखरी तर दोराओंगे ठीक है ठीकिए ए हो गया स्वर और इसमें से स्वर है ग्यारहा वो है और आपर अनुनासिक और विसर्ग है अब यह स्वर हो गए और यह स्वर के दो प्रकार है यह स्वर के दो प्रकार है यानिकि ब्रिस्दस्वर और दिर्गस्वर यह क्या है जो उच्छारण करने के लिए कम समय लेता हो उस्वर को हम ब्रिस्दस्वर कहते हैं और दिर्गसवर्ग के हैं जो उठारण के लिए अधिक समय लेता हुआ स्वर्ग उसे हम दिर्गसवर्ग कहते हैं और अनुनासिक जो है अम है और विसंग जो है अहां है तो अभी आपको क्या करना है यह जो मैंने जैसे बताया है उसी तरीके से अपने home work book में दो बार लिखना है और एक बार अपने class work में यह देखकर पूरा ठीक सही तरीके से correct लिखना है बिना गलती की यह हुए सही मात्राई उप्योग करने हैं इस अक्षर लिखने हैं कही भी गलतिया ना हो ऐसे ध्यान रखना यह जी है एक रही है अगले class में हम पढ़एंगे वेंजन यह स्वर हो गए अभी वेंजन वेंजन के प्रकार वेंजन में कौन से वेंजन है कितने IT है उसके बारे में हम खेडे सामे नहां हो इन्यवाका धे इन्यवा सेजे को और में नहां कर कि मिल भी आहा है